हेलो एवरीवन, काजू करेला तो आपने बहुत बार बनाया होगा और खाया भी होगा, पर एक बार मेरी मेथड से ट्राई करके देखिएगा, बिल्कुल भी कड़वा नहीं लगेगा। और साथ में मैंने बनाया बिना गैस जलाए और बिना घी की सरप्राइज स्वीट, तो ये भी रेसिपी आप देखना चाहते हो तो मुझे कमेंट में ज़रूर से बताइएगा। और साथ में है रुई जैसे मुलायम जवार की रोटियां। जी हाँ, करेले की सब्जी और साथ में जवार की रोटी बेस्ट कॉम्बो है। यहाँ पर मैंने करेले को धोकर इसकी पतली पतली स्लाइस कट करके रख दी है और इसके अंदर मैंने नमक डाल के रखा था। इसे मान लीजिए मैंने ओवरनाइट रख दिया था और सुबह में आप देख सकते हो कि मैंने करेले को अच्छे से निचोड़ कर इसका सारा कड़वा पानी निकाल दिया है, ताकि ऐसा करने से करेला जो है बिल्कुल भी कड़वा नहीं लगेगा। आप देख सकते हो कि कितना सारा पानी इसमें से निकल चुका है और करेले है पूरे ड्राई हो चुके हैं। तो ये प्रोसेस को बिल्कुल भी स्किप नहीं करना। एक बाजू मैंने कढ़ाई में दो छोटी चम्मच तेल गरम करने के लिए रख दिया। तेल गरम होते ही यहाँ पर मैंने दो चम्मच काजू को धीमी आंच पर तेल में एकदम अच्छे से भून लिया है, ताकि इसका कच्चापन भी चला जाए और इसमें एक अच्छा सा नटी फ्लेवर हमें मिल जाए। यहाँ पर गैस की आंच बिल्कुल धीमी रखनी है। साथ में एक चम्मच मैंने किशमिश भी ले लिया है। यहाँ पर मैंने लोहे की कढ़ाई का इस्तेमाल किया है, आप चाहे तो इसे नॉन स्टिक में भी बना सकते हो। अब यहाँ पर हमें काजू को एक अलग से बर्तन में निकाल लेना है। अब वही तेल के अंदर मैंने आधी छोटी चम्मच राई और आधी छोटी चम्मच जीरा ले लिया है। राई जीरा अच्छे से क्रैकल हो जाए तो इसके अंदर हमने जो करेले को अच्छे से निचोड़ कर रखा है उसे डाल देंगे। और यहाँ पर आप देख सकते हो कि तेल हमने बहुत ही कम लिया है, फिर भी ये सब्जी बहुत ही स्वादिष्ट बनती है। ना कोई प्याज, लहसुन, अदरक, बिना तानजान वाली। थोड़ी सी हल्दी डाल देंगे और इसे अच्छे से मिला लेंगे। यहाँ पर आप देख सकते हो कि हमने करेले को एकदम बारीक कट किया है। अब हम यहाँ पर कोई थाली या तो फिर कोई वजनदार चीज़ों से इसे ढक देंगे। मैंने यहाँ पर एल्यूमिनियम का पॉलपट से इसे ढक दिया और इसे हम तीन से चार मिनट के लिए साइड में रख देंगे धीमी आंच पर। यहाँ पर मैंने जवारी के आटे में हल्का सा सिर्फ नमक और पानी से एकदम चिकना आटा तैयार कर लिया। उसकी मैं एकदम सॉफ्ट रोटियां बना रही हूँ। आप वीडियो में देख सकते हो कि बिना बेलन से पेलपट पर ही हमने किस तरह से इसको उंगलियों से थपथपाया है। बस अच्छे से हमने रोटी को बेल लेने के बाद ये रोटी को आराम से हाथ में ले लेना है और फिर दोनों हाथों में उलट पुलट करके इसका सूखा आटा हटा देंगे। एक बाजू मिट्टी का तवा भी गर्म है, यहाँ पर उसके ऊपर थोड़ा सा मैंने पानी लगा लिया है। गैस की आंच को अभी धीमा रखना है और धीमी आंच पर एक साइड पकने के बाद इसे पलट देंगे, मतलब कि दूसरी साइड हम सेकेंगे, तब गैस की फ्लेम को हाई कर देंगे और हाई फ्लेम पर अच्छे से पक जाने के बाद फिर से यहाँ पर हम पलटा कर सेक लेंगे। और आप देख सकते हो कि एकदम बलून की तरह ये जवार की रोटी फूलते जा रही है।
आप वीडियो में देख सकते हो। ऑलरेडी मैंने जवारकी रोटी हम कैसे बना सकते हैं उसका वीडियो भी शेयर कर दिया है। गर्मा गर्म रोटी के ऊपर थोड़ा सा घी लगा लेंगे और एक साइड देख लेंगे हमारे करेले भी पक चुके हैं। दोस्तों ये सब्जी एकदम सिंपल है पर बहुत ही टेस्टी लगती है और इसे एक बार बनाकर हम दो दिन के लिए फ्रिज में भी रख सकते हैं। कुछ सूखे मसाले ले लेंगे जिसमें एक चम्मच मैंने यहाँ पर धनिया पाउडर लिया है, एक छोटी चम्मच मैंने लाल मिर्च पाउडर लिया है। आप तीखास कम ज़्यादा भी कर सकते हो और इसे अच्छे से मिला लेना है। यहाँ पर आप देख सकते हो कि हमने जो है अच्छे से मसाले मिला लिए। साथ में हमने यहाँ पर जो काजू और किशमिश को पहले से ही फ्राई करके रखा था उसे भी इसमें ऐड कर लेंगे और दो चम्मच मैंने यहाँ पर गुड़ को कद्दूकस करके लिया है और इसे अच्छे से मिला लेंगे। गैस की फ्लेम को बंद कर देंगे और ढक्कन लगाकर हम इसे पाँच मिनट के लिए साइड में रख देंगे ताकि जो हमारी कढ़ाई और करेले भी जो गर्म है ना उसी में हमारा गुड़ पिघल जाएगा। तो एकदम परफेक्टली बिना कड़वाहट वाला ये करेले की सब्जी एक बार आप ज़रूर से ट्राई करिए, आप सभी को बेहद पसंद आएगी। वीडियो थोड़ा भी पसंद आया हो तो अपने दोस्तों के साथ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए। चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब, बाजू में दिख रही बेल आइकन को ऑल प्रेस कर दीजिए ताकि ऐसे ही आसान सी वीडियो के नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल जाए। और आप वीडियो में देख ही सकते हो कि रुई जैसी मुलायम रोटियां और साथ में घर की चीज़ों से बना हुआ करेले की सब्जी और वो भी बिना कड़वाहट वाली और साथ में यहाँ पर सरप्राइज स्वीट। तो और क्या चाहिए, तो जल्द मिलेंगे नए वीडियो में।